गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ 22 सितंबर को सुबह 10 बजे करेंगे। मिहिर भोज पीजी कॉलेज में इस प्रतिमा का अनावरण किया जाएगा। इस वक्त हम उसी कॉलेज में मौजूद हैं और आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये गुर्जर सम्राट मिहिर भोज जी की प्रतिमा है, जिसका अनावरण प्रदेश के मुख्यमंत्री करेंगे। आप देखिए कि यहाँ पर जो तैयारियाँ हैं वो लगभग पूरी कर ली गई हैं, बस इंतजार है तो मुख्यमंत्री के आगमन का। लेकिन और कुछ क्या खास यहाँ पर तैयारी की गई है, किस तरीके के कार्यक्रम को आयोजन किया गया है, इसी पर बात करने के लिए इस कॉलेज के जो प्रिंसिपल हैं डॉक्टर राजेंद्र पवार, वो मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, ये बताइए कि किस तरीके की तैयारी की गई है, इस प्रतिमा के अनावरण के अलावा भी कोई कार्यक्रम रखा गया है या फिर सिर्फ प्रतिमा का अनावरण ही होगा?
तैयारी के लिए ये है कि हमारी जो पेरेंटल बॉडी है गुर्जर विद्या सभा के नाम से, उसके सभी पदाधिकारी, सभी लोग लगे हैं, जनप्रतिनिधि जो जिले के हैं सभी बड़े उत्साह से इस कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए लगे हुए हैं। और प्रतिमा का अनावरण यहाँ होना है, इसके इससे पहले चौधरी रज्जू सिंह जो इंटर कॉलेज के संस्थापक रहे, उनका भी पुष्पार्पण करके वहाँ भी माननीय मुख्यमंत्री जी जाएंगे।
अगर बात करें तो राजेंद्र जी, गुर्जर समाज के लिए इस प्रतिमा का अनावरण कितना महत्व रखता है और इस कार्यक्रम से गुर्जर समाज कितना प्रसन्न है?
जहाँ तक इस प्रतिमा की बात है, हमारे हम अगर देखते हैं मध्यकालीन इतिहास में तो 700 से 1000 ईस्वी तक गुर्जर प्रतिहार वंश का शासन रहा है, जिसमें सबसे बड़ी जो उपलब्धि है इस वंश की, जिसकी वजह से इसे प्रतिहार वंश कहा गया, यानी रक्षक द्वारपाल, वो ये है कि उत्तर पश्चिम सीमा और पश्चिम सीमा को अरब आक्रमणकारियों से इन्होंने सुरक्षित रखा और जिसमें सबसे महान भूमिका रही है वो गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की रही है। और एक स्थिर शासन इन्होंने दिया, चाहे वो मंदिरों का निर्माण हो, अन्य चीज़ें होती रही हैं।
अगर बात करें हम गुर्जर सम्राट मिहिर भोज की, तो इनका इतिहास क्या रहा है संक्षिप्त में बताइए, क्योंकि जो गुर्जर समाज है उसके लिए ये किसी महाराजा से कम नहीं है और इनकी याद में हर जगह प्रतिमा लगाई जाती हैं, इनकी याद में कई जगह भंडारे भी किए जाते हैं, कई आयोजन भी किए जाते हैं।
जी देखिए, जहाँ तक सम्राट मिहिर भोज की बात है, इनकी दो राजधानियाँ थी, पहले कन्नौज और फिर उज्जैन। और जो बड़ी उपलब्धि वो ये है कि देश की रक्षा बाहर से करते हुए, खासकर अरब आक्रमणकारियों से, इसके साथ साथ उस समय जो त्रिपक्षीय संघर्ष था, साउथ से भी इन्होंने मुकाबला किया जहाँ राष्ट्रकूट वंश था, बंगाल से भी मुकाबला किया जहाँ धर्मपाल का वंश था। तो उन दोनों तीनों के साथ में एक बैलेंस बनाते हुए भी देश को उत्तर पश्चिम सीमा को खासकर सुरक्षित रखा। और जिस तरह विष्णु संप्रदाय के ये उपासक थे तो उस समय मंदिरों का बहुत निर्माण हुआ। और अपने समय की जो बताते हैं कि सबसे ज़्यादा जो प्रजा को जो था डाकू चोरों का भय या किसी भी तरीके से हर तरीके से सुरक्षा का इन्होंने प्रदान की। और जहाँ तक अश्व सेना की बात आती है, कहते हैं चार लगभग चार तरह की सेना इनके पास थी जो अलग अलग लोगों से लड़ने के लिए थी, चाहे वो गुजरात हो, राष्ट्रकूट वंश हो या बंगाल वंश हो या सिंध हो।
तो यानी कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि गुर्जर सम्राट मिहिर भोज जनता के रक्षक थे और इन्हीं जनता के रक्षक की प्रतिमा का अनावरण उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ करेंगे और प्रतिमा के अनावरण को लेकर के गुर्जर समाज में बेहद उत्साह है। ग्रेटर नोएडा से वीडियो जर्नलिस्ट सुनील कुमार के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP News आपको रखे आगे।